अच्छा लालू प्रशाद यादव की चिंता आप लोग क्यों करते हैं लालू जी तो एक्सपाइर माल हैं हम लोग उनका सम्मान करते हैं राजनिती में तो अब एक्सपाइर माल है उन्होंने खुद ही इस बात को परमानित कर दिया है अगर वो एक्सपाइर माल नहीं होते तो तेजस्वी आदव को अपनी कप्तानी नहीं देते हैं तो तेजस्वी आदव को उन्होंने आगे बढ़ा दिया है राजनिती करने के लिए और तेज परताब को अपने ही घर और अपने ही पाटी में उपेखित कर दिया है आप सभी लोग देख रहे हैं तमासा पिछले दो अपते से तो लालू जी के बिहार आने से और लालू जी के बिहार नहीं आने से बिहार के चुनाव पर कोई फरक नहीं परने वाला है बिहार की दोनों सीट NDA भारी मतों से जीतने वाली है साधारन नहीं और साधारन मतों के अंतर से ताड़ापूर और कुशेसर अस्थान हम जीतेंगे यह एकदम NDA का लक्ष है और इसमें सफलता मिलेगी जनता का यही रोजान इक świimit घुक्नार के हम लोग जनता के भरोसा से चलते हैं जनता के विश्वास से चलते हैं ďक उनसे पूछिएगा इसमें बिहार की जनता मन बनाई हुई है बिहार के दोनों ही जगह का जो मैं तो होके आया आत कुशेश्वर अस्थान लोगों का ऐदम साफ साफ मन बना हुआ है कि हम भिकास के साथ जाएंगे हम भिकास के साथ ही भिहार का भिकास करना चाहते हैं और निश्चित रूप से NDA के साथ उन्होंने अपना मन बनाया हुआ है इसमें किसी प्रकार की कोई किन्तु परंतु नहीं है ते जसुई आदव जी को मैं सुझाओ दूँगा कि पहले अपने बड़े भाई को सम्हाले अपने पडिवार को सम्हाले राजनिती से ज़्यादा महत्वण पडिवार होता है उनका पडिवार तूटने की स्थिती में आ गया है राजनिती का खेल बाद में कर लेंगे राजनिती राजनिती खेलने के लिए उनके पास बहुत अफसर है पहले पडिवार सम्हाले पडिवार दुवारा नहीं मिलेगा और पडिवार इस्वर जो देते हैं वही जीवन भर पड़िवार रहता है उनका कोई सगा बड़ा भाई कोई और नहीं हो सकता है अपने भाई को आहत करके वह राजनिती में किस मुकाम पर जाना चाहते हैं अपनी बड़ी वहन को आहत करके वह किस प्रकार की राजनिती करना चाहते हैं ये मेरे समझ से बाहर है और मेरा सुझा होगा कि पहले पडिवार को समाल ले फिर राजनिती राजनिती का खेल खेल लेंगे अब यही तो कह रहे हैं कि उनको अपना अपना पडिवार पहले समालना चाहिए तेजस्वी आदव जी को तेजस्वी आदव जी जो जिसको महा गठवंधन कह रहे थे जो अब लगू गठवंधन बच गया है जो राष्टिये पार्टी थी कांग्रेस वो अलग उमिदवार उतार के महा गठवंधन को बाई बाई कह दिया काटा कह दिया और आज तो उनका ब्यान आया है कि हम फ्रें बचाने का काम करें अपने पड़िवार को बचाने का काम करें फिर राजनिती राजनिती खेल लेंगे हम लोग हैं तयार को अरे देज परताब बीजेपी तो सबकी सबकी पाटी है ना किसी के बाप की पाटी थोड़े है बीजेपी तो सबकी पाटी है सबका साथ सबका वि से एनालिसिस करते हैं लोगों का और बीजेपी में अगर आते हैं तो सब का स्वागत है ये तो सब की पार्टी है ये तो ऐसा नहीं बीजेपी में तो आपको क्या मालूम है कि हमारे अगले अध्यक्ष कौन होंगे राश्टिये चाहे प्रदेश का लेकिन राजद में तो माल से सवाल पूछना चाहता हूं क्या अबदुलबारी सिद्की की कावलियत तेजस्वी यादव से कम है क्या राज़त के अंदर उनको क्यों किनारे कर दिया राज़त मैं सवाल पूछना चाहता हूं कि लगातार जीतने वाले ललित यादव की अकल कम है क्या तेजस्वी पूत्र फिर तेजस्वी जी हटेंगे तो तेजस्वी जी का पूत्र अगर पाटी जिंदा रह गई तब तक तो ये पड़म परा चलेगी लेकिन हमारे यहां तो ये सब की पाटी है भारत की जनता की पाटी है इसलिए हम लोगों का नाम भी है भारती जनता पाटी इसलिए लोगों के साथ के लिए हम लोग पाटी में आगे बढ़ते हैं सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबके प्रयास की बात करें